हेलो दोस्तों स्वागत है आप सबका रिवीजिन सीरीज में आकरी दिन चल रहे हैं और एंवायमेंट को लेकर हम वापिस आए हैं पर आपको क्या सबको एक टॉपिक की लिस्टे ने ताकि पता रहे हैं आपको एंवायमेंट में क्या-क्या हमको पूरे दिन में कवर करना है ठीक है बहुत रापिट दिखते हैं इसे बेसिक्स ऑफ एकॉलजी शंकर आया इसकी एबुक अगर आप फॉलो करें तो वह सबसे बेस्ट सोर्स है दुनिया में फॉलो करने के लिए अगर आपने मरे क्राश को सटेंड किया है तो आपको हमने बिलकुल लाइन से बहुत सार चाप्टर में से एक होता है बेसिक्स जहां से आपको बहुत सारे टर्म्स पूछी जाती है ठीक है एको सिस्टम के कॉंपोनेंट्स यह शुरू के यह चाप्टर सम बिलकुल बिस नहीं करने है और फॉंक्शन ऑफ एको सवाल आए दिन दिखता है एक या दो सवाल दिखते जी आफ़ल के बिलकुल ही याद होने चाप्रू को सबढ़ा इन द्टैके नहीं नहीं है तो फमें पता में शायरखे बिलकुल हैं प्याद बिलकुल ही इस iags टाब होता है यह एक हमारे पास है यह तो हमें बिलकुल ही यादो चाहिए एंड इनकी डिस्टिंक्शन कहा पाए जाते हैं कहा नहीं पाए जाते हैं यह तो सवाल बहुत ही ऑफन पूछा जाता है इसकी vegetation के टाइप पूछी जाती है and then biodiversity पर आओ biodiversity में आपको flora and fauna flora and fauna मतलब कि जो भी पेड़ पौदे जाते हैं वहाँ पर animals के बारे में सब पता होना चाहिए and parallel ये जानने के बाद Indian biodiversity आपको पता होनी चाहिए कि इंडिया में कौन से plant, animal and जो aquatic जो marine diversity की बात करें तो कहाँ पर क्या-क्या मिलता है इस पर भी सवाल पूछे जा चुके हैं जो सी का होती हैं डुगाउंग वगारा उस पर सवाल पूछे जा चुके हैं कितनी बार जो even की जो crocodiles वगारा पर सवाल पूछे जा हैं recently tortoise वगारा पर turtles पर and then critically endangered ये तो चलो hot topic है आपको पता ही है ये आपको list मिल जाएगी ठीक है नेट पर आप search करते हैं अगर crash course में आपने किया है वहाँ पर आपको list दी वी थी हमने critically endangered florafauna Indian ठीक है Indian जो ठीक है और उसके बाद जो protected area network चल रहे हैं मारे पास और बहुत सारे जो conservation efforts चल रहे हैं in-situ conservation, ex-situ सब कुछ मिलाकर ठीक है जो biosphere reserves वगारा सब कुछ then global initiatives इसका participant man and biosphere reserves उसमें various क्योंकि जो map के अंदर तो आपको पता है 10 biosphere reserves आते हैं वो बहुत ही जादा important है वो तो आपको बिल्कुल ही total याद होने चाहिए and then pollution pollution के बाद आती है air and water air and water pollution पर बिल्कुल विशेज धिहान दे कर ठीक है क्योंकि Delhi pollution के बाद तो यह topic बहुत ही जादा news में रहता है and then इसको efforts क्या कियेगा इसको कम करने के then climate change है na global warming, ozone hole, smoke smog होती है smog पर हमने बार-बार आपसे सवाल पूछे है कौन सी Los Angeles vlog है कौन सी London smog होती है क्या difference etc ocean acidification hot news है पका पता हो नहीं चाहिए जो अब उसके बाद towards the end देखें तो various important laws हमारे जो acts जो निकले उसके बारे बात करें conventions है na laws and conventions एक तो एक दो सवाल देखें गए है recently important and then climate change related organizations कि various organizations जो आप शुरू करो देखना and then उसके list ने खतम होती है and organizations and उसके साथ जोड़े हो है funds कि कौन से कौन से funds है इसके बार में भी जानना है नाशनल भी, इंटरनाशनल भी and जैसे इसी के साथ कही नाशनल की बात करो International Solar Alliance कितनी hot cake है यह ना बताऊना चाहिए हमें ECO में भी cover किया यहाँ पर भी cover करो then India की commitments क्या-क्या है various forums पर जैसे Paris Summit में क्या commitment थी etc. हमने क्या माटा में क्या convention में हमने commitment दिये then NAPCC जो भी action plan के अंतर जो various sub components हमें बताऊने चाहिए and then अब सबसे last में अंत में जो important कोई meetings या conventions या तो India ने host कियो सबसे पहली priority की क्या जो India ने host कियो वो हमें बिलकुल याद होनी चाहिए या फिर ऐसी जो हुई जिसमें India member बनके गया और India ने कुछ खास बात कही पूछी जाती है that's it host वाली तो सबसे top priority and then जहां पर India member बनके गया हो ठीक है दोस्तों effort effort अपना effort बढ़ाओ लगाओ and दिन भर में आपको make sure कि यह तो पता हो and देखो वही अपने current affairs पर विशेज ध्यान देना critically endangered पर विशेज ध्यान देना and particularly जो की अपने जो आपको पता है कि जो बिलकुल latest है अभी recently critically endangered हुए या फिर ऐसी जगाई जो आपको again मैं बता रहा हूँ जिसे bias fair reserve वगरागर पढ़ रहे होगे तो उसमें से कोई red से कोई river निकलती है तो उस river के बाद में पक्का जान लेना ठीक है उसकी bias fair reserve की geography पक्का जान लेना paper में आई दिन पूछी आती है last year पूछी गई उससे पिछले साल तीन साल हो गया है geography पूछी आ रही है bias fair reserves की तो यह हमारे थोड़ा सा attempt है कि आप सबको थोड़ा सा aware करने के लिए कि क्या last minute में कितना retain करने कितना retain किया जाए ठीक है तो effort करो and let's meet again soon tomorrow thanks a lot